Welcome to InfiMath. इस वीडियो में हम लोग एक 4 बाय 4 मैट्रिक्स का Jordan canonical form निकालना सीखेंगे। तो जॉर्डन फॉर्म निकालने के लिए सबसे पहले हमें कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल निकालना होगा। तो जो दिया हुआ मैट्रिक्स है उसका हम लोग कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल कैलकुलेट करेंगे, जो कि होता है determinant of x i minus a. और जब हम x i minus a calculate करते हैं तो एक्स आई माइनस ए हो जाएगा x minus one zero zero one x minus two zero zero two minus two x minus one zero zero minus one zero x plus one. तो जब हम डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करेंगे इस रो से तो हो जाएगा x into x minus two zero zero minus two x minus one zero minus one zero x plus one. ये एंट्री होगी minus minus plus plus one two zero zero x minus one zero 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 x plus one. इसे हम और सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा x इंटू, आप देख सकते हैं कि ये एक लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, तो इसका डिटर्मिनेंट प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल होगा। तो यहाँ पे डिटर्मिनेंट हो जाएगा x minus two into x minus one into x plus one plus, ये भी एक लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है तो यहाँ भी डिटर्मिनेंट प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल हो जाएगा, तो one into x minus one into x plus one equals to, यहाँ पे हम लोग x minus one और x plus one यानी इस पार्ट को कॉमन ले लेंगे, तो x minus one into x plus one common लेने के बाद हो जाएगा x into x minus two plus one. इसे हम और सिंप्लीफाई करेंगे तो x minus one into x plus one और मल्टीप्लाई करेंगे x square minus two x plus one. ये पार्ट आप लोग देख सकते हैं कि ये x minus one का होल स्क्वायर है, तो ये बराबर हो जाएगा x minus one into x plus one into x minus one का होल स्क्वायर, और ये दोनों मिलके हो जाएंगे x minus one का होल क्यूब। तो जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आया वो आया x plus one into x minus one का होल क्यूब। तो इस तरह हमें दो आइगन वैल्यू मिलेगा, इसके करस्पॉन्डिंग माइनस वन और इसके करस्पॉन्डिंग प्लस वन। लेकिन हम लोग देख सकते हैं कि प्लस वन की जो मल्टीप्लिसिटी है वो थ्री है, इसके कारण हमारे पास तीन चॉइसेस होंगे मिनिमल पॉलिनोमियल के। तो पहला चॉइस हो जाएगा m x equal to x plus one into x minus one, दूसरा चॉइस हो जाएगा M x equal to, ये पावर बढ़ाएंगे हम लोग, x plus one into x minus one का होल स्क्वायर, और तीसरा चॉइस हमारे पास हो जाएगा x plus one into x minus one का होल क्यूब, जो कि कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल के बराबर होगा। तो हम लोगों को मिनिमल पॉलिनोमियल निकालने के लिए इस मैट्रिक्स का जो है एग्जैक्ट कैलकुलेशन करना होगा। तो पहले केस के लिए हम लोग कैलकुलेट करेंगे a plus x की जगह रिप्लेस करेंगे a को और वन की जगह i को लिखेंगे, तो a plus i into a minus i calculate करेंगे। और जब हम इस मैट्रिक्स में a plus आई करेंगे तो ये हो जाएगा one one zero zero minus one three zero zero minus two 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 zero and zero one zero zero. A minus I का वैल्यू होगी minus one one zero zero minus one one zero zero minus two two zero zero and zero one zero minus two. तो जब हम इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा minus two two zero zero minus two two zero zero minus four four zero zero and minus one one zero zero. तो हम लोग देख सकते हैं कि ये एक नॉन जीरो मैट्रिक्स है और इस कारण से जो गिवन मैट्रिक्स है उसका मिनिमल पॉलिनोमियल ये फर्स्ट वाला नहीं होगा। तो पहला वाला मिनिमल पॉलिनोमियल नहीं है, तो इस बात के चांसेस हैं कि ये जो सेकेंड पॉलिनोमियल है वो मिनिमल पॉलिनोमियल हो सकता है। इसके लिए हमें x माइनस वन से इसे मल्टीप्लाई करके चेक करना होगा। तो x माइनस वन से मल्टीप्लाई ना करके हम लोग यहाँ पे a माइनस आई से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वाला टर्म a माइनस आई का स्क्वायर हो जाएगा। तो a plus i into a minus i का स्क्वायर हो जाएगा a plus i into a minus i, यानी जो पिछला मैट्रिक्स है ये इंटू ए माइनस आई, और ये हम लोगों ने पहले कैलकुलेट कर लिया है। तो a plus i into a minus i का जो स्क्वायर होगा ये होगा minus two two zero zero minus two two zero zero minus four four zero zero minus one one zero zero, और इसे हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ए माइनस आई से, जो है minus one one zero zero minus one one zero zero minus two two zero zero and zero one zero minus two. तो आप लोग देख लीजिए, इस मैट्रिक्स में सिर्फ फर्स्ट और टू कॉलम में नॉन जीरो एंट्री है, थर्ड और फोर्थ में इसमें कोई नॉन जीरो एंट्री नहीं है। तो इसका मतलब इसमें जो मल्टीप्लिकेशन में जो मैट्रिक्स का यूज होगा वो ये पार्ट और ये पार्ट का होगा, बाकी इस पार्ट को आप नेग्लेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे जीरो होगा। तो जब हम इस पार्ट और इस पार्ट का मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हम लोग देख सकते हैं कि ये दोनों रो सेम है, यानी एक अप्रोप्रिएट मल्टीपल इसका और माइनस इसका ऐड हो रहा है, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो। यानी मान लीजिए इसको पहली बार में आपने माइनस टू से मल्टीप्लाई किया, इस रो को आपने टू से मल्टीप्लाई किया और दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर क्या होगा, हमेशा जीरो होगा। तो इस कारण से भी आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि ये सारी एंट्री हो जाएगी जीरो। तो इस कारण से जो हमारा मिनिमल पॉलिनोमियल आया वो है x plus one into x minus one का होल स्क्वायर। अब इसके लिए हम लोग जॉर्डन ब्लॉक लिखेंगे। तो जॉर्डन ब्लॉक में ये जो है इसकी मल्टीप्लिसिटी है एक, तो ये जो है एक बार आएगा, तो हम लोग लिख लेते हैं। तो माइनस वन एक बार आएगा, जबकि वन की मल्टीप्लिसिटी है तीन, तो ये डायगोनल पे तीन बार आएगा। और देखिए माइनस वन चूंकि अलग आइगन वैल्यू है तो उसका ब्लॉक अलग होगा। मिनिमल पॉलिनोमियल में x माइनस वन का जो पावर है ये टू है, ये बताता है कि जॉर्डन ब्लॉक वन के करस्पॉन्डिंग एक टू साइज का होगा। इससे हम लोग देखते हैं कि जो बचा हुआ आइगन वैल्यू वन है वो अकेला हो जाएगा, जो कि एक ऑर्डर का ब्लॉक बनाएगा। तो जॉर्डन ब्लॉक देखने में ऐसा लगेगा। तो ये मैट्रिक्स ऐसी होगी। तो ये जो मैट्रिक्स है ये इस तरह का दिखेगा। इसमें मुख्य रूप से आप देख सकते हैं कि इसमें तीन ब्लॉक हैं, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर। तो इस तरह हम लोग मिनिमल पॉलिनोमियल का यूज़ करके Jordan canonical form निकाल सकते हैं। हम लोग एक और मेथड देखते हैं इसी एग्जाम्पल पे, क्योंकि जब ये मैट्रिक्स बड़ा है तो कई बार रैंक और नलिटी निकालना आसान होता है। हम लोग रैंक और नलिटी निकाल कर भी ये ब्लॉक का साइज पता लगा सकते हैं। मिनिमल पॉलिनोमियल का बेसिकली क्या यूज है, मिनिमल पॉलिनोमियल हमें बताता है कि कौन सा ब्लॉक कितने साइज का होगा। तो ये काम हम लोग रैंक और नलिटी से भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोगों को चेक करना है कि वन के करस्पॉन्डिंग कितने आइगन वेक्टर हैं। माइनस वन के करस्पॉन्डिंग तो हमेशा एक ही आइगन वेक्टर होगा, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं। हमें इसके जो वन के करस्पॉन्डिंग जो ब्लॉक कितने हैं इसका पता लगाने के लिए हम लोग देखेंगे कि वन के करस्पॉन्डिंग कितने आइगन वेक्टर्स इंडिपेंडेंट अवेलेबल हैं। तो अगर दो इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर मिलेंगे तब तो ऐसा ही ब्लॉक मिलेगा, तीन इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर मिलेंगे यानी ये तीनों अलग-अलग ब्लॉक बनेंगे और ये जीरो हो जाएगा। अगर वन इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर मिलेगा तो इसका मतलब ये पूरा एक ब्लॉक है, यानी यहाँ पे वन होगा। इसे कैलकुलेट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें।
तो number of independent eigen vectors का पता लगाने के लिए हम लोग इस मैट्रिक्स ए माइनस आई, चूंकि ये वन के करस्पॉन्डिंग है, तो ए माइनस आई की नलिटी का पता लगाएंगे एक्चुअली। तो नलिटी का पता लगाने के लिए हम लोग पहले गॉसियल एलिमिनेशन से रैंक का पता लगाएंगे। तो ये जो मैट्रिक्स है minus one one zero zero minus one one zero zero minus two two zero zero and zero one zero minus two. तो ये मैट्रिक्स काफ़ी सिंपल है। इस, तो इसका मतलब ये जो रो है इस दोनों रो को जीरो बना देगा। तो जब हम इसे minus one one zero zero को सेकेंड रो में सब्ट्रैक्ट करेंगे एक्चुअली, क्योंकि यहाँ पे साइन सेम है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। और जब हम फर्स्ट रो को दो बार मल्टीप्लाई करके थर्ड रो में सब्ट्रैक्ट करेंगे, दो बार मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो हम लोगों का ये भी रो जीरो हो जाएगा और लास्ट रो तो ज़ीरो है पहली एंट्री, तो ये इसी तरह हो जाएगी। तो ये हमारा पहला पाइवॉट है। और अगले ट्रांसफॉर्मेशन में चूंकि ये दोनों एंट्री ज़ीरो है तो हम लोग एक स्वैप करेंगे सेकेंड और फोर्थ रो को, तो हमारा जो मैट्रिक्स आएगा वो आएगा minus one one zero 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 one zero minus two और लास्ट के दोनों रो हो जाएंगे ज़ीरो। तो number of non zero rows of echelon form of matrix, ये मैट्रिक्स का एचलॉन फॉर्म हो गया ए माइनस आई का, और ये होता है रैंक। तो इस तरह rank of A minus I हो गया टू। चूंकि यहाँ पे जो अंडरलाइंग वेक्टर स्पेस है उसका डायमेंशन फोर है, फोर बाय फोर मैट्रिक्स है, तो हमारा नलिटी जो होगा, nullity of A minus I हो जाएगा वो four minus two equals to two हो जाएगा। इसका मतलब इसमें दो इंडिपेंडेंट आइगन वेक्टर हैं और इसमें जो वन के करस्पॉन्डिंग है दो ब्लॉक बनेगा। तो जॉर्डन ब्लॉक माइनस वन का तो सिंगल होगा, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब वन के करस्पॉन्डिंग दो ब्लॉक बनेगा, तो देखिए दो ब्लॉक यहाँ बनेगा तो इसमें भी हमें कंफ्यूजन नहीं है। दो ब्लॉक एक ही तरह से बन सकता है जब एक ब्लॉक दो ऑर्डर का हो और एक ब्लॉक अकेला हो। तो इस कारण से जो थ्री मल्टीप्लिसिटी वाला केस है इसे हम number of independent eigen vectors निकाल के भी बना सकते हैं, और इस तरह जॉर्डन फॉर्म जो होगा इसका वो ऐसा होगा। तो आप दोनों मेथड से Jordan canonical form निकाल सकते हैं, या, या तो मिनिमल पॉलिनोमियल से निकाल सकते हैं या नलिटी निकाल के निकाल सकते हैं। इसे ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी ऑफ टू भी कहते हैं। ये जो टू है ये ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी ऑफ टू है, और इसे भी देखकर आप मिनिमल पॉलिनोमियल बता सकते हैं कि x minus one का टू होगा और x plus one तो होगा ही होगा। तो इस तरह हम लोग देख सकते हैं कि अपने यूजुअल मेथड का यूज़ करके three by three, four by four matrix तक का Jordan canonical form निकाल सकते हैं। Thank you very much.